तो आज का वीडियो होने वाला है हीरो एक्स्ट्रीम 300 और 400 के इंडिया लॉंच्टेट और स्पेसिफिकेशन के बारे में तो वीडियो में बारे रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करो बेल नोटिफिकेशन के अल अप्शन को क्लिक करो तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल नोटिफिकेशन के अल अप्शन को क्लिक करें ताके मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले बात कर लेते हैं एक्स्ट्रीम के लुक्स की तो आपको 300 से 400 सीसी के बीच में आ सकता है इसका लुक आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यह है लिक्ट मतलब जो टेस्टिंग के टाइम बाइक दिख रहे हैं कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है आपको बाइक फुली फेड वर्जन है आरार 310 जैसा मतलब या फिर जिक्सर जैसा कह सकते है इसका लुक देखने को मिल जाएगा साइज तो वैसा ही दिख रहा है फुल फेड वाइक है आपको देखने को मिल जाती है फुल मेटर के साथ डिजिटल मतलब सब कुछ अच्छा दिख रहा है इसमें आपको 30bhp की पावर देखने को मिल सकती है और 25Nm तरक का देखने को मिल सकता है तो इसमें आपको 66-speed gearbox भी आता है इसमें फुल इजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसूल आता है इसमें आपको speedometer, odometer, trip meter, gear position indicator, mobile connectivity, hero x-tech technology और x-sense technology, fall sensor यह सब सेंसर इसमें देखने को मिल जाएंगे engine, trouble light भी देखने को मिल जाएंगे engine warning light या फिर engine check light कहते हैं सब लोग engine check light, ABS indicator, dual channel ABS मिलेगा dual disc brake के साथ जो के switchable या super motor ABS कहते हैं इसे switchable ABS भी देखने को मिल सकता है इस बाइक में tires आपको front में 110 section का rear में 150 section का tire देखने को मिल सकता है तो इसकी cornering के capabilities भी आपको अच्छी देखने को मिल जाएंगी जैसे कि आप इस photos में देख रहे हैं यह leaked photos है testing के time कुछ ऐसे wrap करके ले जाते हैं testing के time कुछ ऐसी लगती है testing के बाद आपको पता चलेगा कि बाइक काई सी लगी की वैसे तो imagination के photo मैंने thumbnail में और यहां पर आपको बता दिये मतलब design ने जो design किया था extreme 400 आय या extreme 300 आय तो कुछ ऐसे look के साथ आएगी तो मैंने आपको photos बता दिये आइसे कुछ देखने को मिलेगी तो बहुत अच्छी बात होगी iban design ने तो अच्छा बनाया अब बात कर लेते है pricing की तो आपको इसकी एक शोरूम प्राइज आड़ही लाक से तीन लाक रुपए देखने को मिल सकती है 2.5 लाक से लेकर 3 लाक एक शोरूम प्राइज देखने को मिल सकती है एक स्ट्रिम 400 या 300 की और इसी एकस्पेक्टेड लांच डेट अब तो यह टेस्टिंग पर है तो एक से दो माहिने में लांच हो सकती है दीवाली के खरीब या फिर डिसेंबर तक अटेमेटिकली लांच होती हुई दीखेगी हीरो ब्रैंड के तरफ से तो गाइस ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो बेल नोटिफिकेशन गाल उप्शन को क्लिक करो इस वीडियो को लाइक करो अपने दोस्तें साथ शेयर करो आज की वीडियो में नहीं चलता हूं गुड़ बागाई